हेलो एवरीवन, आज बनाएंगे चार डिफरेंट स्टाइल से chilli garlic paratha, laccha paratha या multi layered paratha recipe. ये सिंपल, टेस्टी और इजी breakfast recipe है। तो अगर अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और सामने दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि मेरी सारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो सबसे पहले आटा लगाएंगे। तो दो कप गेहूं का आटा लेंगे और इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून ऑयल। अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑयल डालने से पराठे क्रिस्पी बनेंगे। मिक्स करने के बाद पानी लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। आटा सॉफ्ट ही लगाएंगे, अगर ज़्यादा सख्त लगाएंगे तो भी पराठे फट सकते हैं। तो इतना आटा गूंदने में एक कप प्लस टू टेबलस्पून पानी लगाएं। आप अपने आटे के हिसाब से पानी यूज़ करें, क्योंकि कभी-कभी जिनके आटे में फाइबर ज़्यादा होता है उनको आटा लगाने में थोड़ा पानी ज़्यादा लग जाता है। तो अब इसे ढक कर दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। जब तक आटा सेट हो रहा है तब तक गार्लिक Butter spread बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए एक बोल में सिक्स टेबलस्पून soft butter लेंगे। इसमें डालेंगे one tablespoon finely chopped लहसुन, three teaspoon chilli flakes, two teaspoon oregano और वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया। नमक हम इसमें ऐड नहीं करेंगे क्योंकि बटर में ऑलरेडी नमक होता है। अच्छे से मिक्स करेंगे। तो स्प्रेड हमारा बनकर तैयार है। पंद्रह मिनट हो गए हैं, आटा भी हमारा सेट हो गया है। इसे एक बार और नीड करेंगे और अब एक roti का पेड़ा लेंगे, रोल करेंगे, आटे में डस्ट करेंगे और इस तरह बढ़ा लेंगे साइड से प्रेस करते हुए। और अब roti की तरह बेल कर तैयार कर लेंगे। और अब इस पर लगाएंगे चिली गार्लिक बटर का स्प्रेड और अब सेंटर से इस तरह हाफ कट करेंगे और अब इस तरह फोल्ड करते जाएंगे तो ये ट्रायंगल की शेप में बन जाएगा। और अब आटा लगाकर इसे हल्के हाथों से अगेन बेल लेंगे। तो इस तरह से बेल कर तैयार कर लेंगे। और अब तवा गर्म करेंगे और इस पर paratha डालेंगे। मीडियम हाई फ्लेम पर पराठे को सिकने देंगे। तीस सेकंड के बाद पलटेंगे या जब ये हल्का हल्का सिक जाए तब घी या ऑयल लगाएंगे, टर्न करेंगे। दूसरी साइड में घी या ऑयल लगाकर दोनों तरफ से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे।
तो इस तरह से पहला chilli garlic multi layered paratha बनकर तैयार है। आप इसकी लेयर्स देख सकते हैं। अब बनाएंगे दूसरे स्टाइल का paratha. तो सेम roti की तरह बेलकर चिली गार्लिक बटर स्प्रेड लगाएंगे और अब इसे इस तरह फैन की तरह या प्लीट्स की तरह बनाएंगे। और अब एक साइड से इस तरह रोल करते हुए एंड के पार्ट को नीचे की तरफ करके दबा देंगे। और अब हल्का आटा स्प्रिंकल करेंगे अगेन और अगेन हल्के हाथों से roti की तरह बेल लेंगे। और अब तवे पर डालेंगे, हल्का सिकने देंगे, टर्न करेंगे और अब ऑयल या घी लगाएंगे जो आपको पसंद हो, और दोनों तरफ से गोल्डन और क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। तो हमारा दूसरा चिली garlic paratha बनकर भी तैयार है। इसकी कितनी अच्छी लेयर्स बनी है आप देख सकते हैं। तो अब बनाएंगे तीसरे स्टाइल का paratha. तो इसके लिए भी सेम स्प्रेड लगाकर roti तैयार कर लेंगे और इसे सेंटर से हाफ कट करेंगे और एक सिरा उठाकर रोल करते जाएंगे इस तरह से, तो ये एक कोन की शेप में बन जाएगा। अब इस तरह ऊपर से प्रेस करेंगे, आटा डस्ट करेंगे और roti की तरह बेल लेंगे और फिर तवे पर डालकर सेम पहले वाले पराठे की तरह दोनों तरफ से गोल्डन और क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह multi layered chilli garlic paratha बनकर तैयार है। अब बनाएंगे लास्ट फोर्थ स्टाइल का laccha paratha. तो इसके लिए सेम आटे को roti की तरह बेलकर स्प्रेड लगाएंगे और अब इसे नाइफ या पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से इस तरह से स्ट्रिप्स में कट कर लेंगे। और अब इस तरह से इकट्ठा करते जाएंगे और एक साइड से रोल करते हुए नीचे की तरफ दबाकर हल्का प्रेस करेंगे, आटा लगाएंगे और अगेन roti की तरह हल्के हाथों से बेल लेंगे। और अब गर्म तवे पर डालकर सेम पहले पराठे की तरह दोनों तरफ से गोल्डन क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे चारों स्टाइल के चिली गार्लिक लच्छे पराठे बनकर तैयार हैं। अगर आपका स्प्रेड बच जाए तो आप इसे एयर टाइट कंटेनर में रखकर फ्रिज में दो से तीन दिन तक स्टोर करके यूज़ कर सकते हैं। और जब आपको इसे यूज़ करना हो तो कुछ देर पहले निकाल दें ताकि वो सॉफ्ट हो जाए, या माइक्रोवेव में तीन से चार सेकंड रख दें, स्प्रेड सॉफ्ट हो जाएगा। तो आपको जो भी स्टाइल का laccha paratha पसंद हो या जो आपको इजी लगता हो उस पराठे को बनाएं और बच्चों को और फैमिली को खुश करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप इसे बनाएं और एंजॉय करें।